वेल्टों में आपको देखने के बाद मज़े से हम पड़ें के मेजरमेंट मैं आपसे मिलने पारी थी क्योंकि मेरे एक्जाम चल रहे थे और अब मेरे एक्जाम खतम हो चुके हैं आप सब की तरह और मेरे को लगा कि मेरे से लिए बस में टॉपिक आया था मेजरमेंट लाँ होँए कि में मेरे सब्सक्राइबर्स को भी तफ लगा होगा तो आज यह बहुत टुफ है। अज हम सब मेलंकर इसे एजी करके पढ़ने वाले हैं तो चलिए शीरू करते हम आज rd मेजरमेंट का मतलब क्या होता है किसी चीज को मेजर करना और मेजरमेंट में बहुत साथ चीज़े होती हैं जैसे लेंग, वेट, वेट, किलो मीटर, मिली मीटर, सेंटी मीटर और ये सब चीज़े में अगर आपको एक वीडियो में पढ़ा दूएंगे तो आप ठंखने जाएंगे इसलिए मैं पाच-पाच करके आपको एक पढ़ाने वारी हूँ तो आज मैं आपको पढ़ाऊंगी ग्राम्स और किलो ग्राम्स तो शुरू करने से पहले मैं बता दूँ कि 1 किलो ग्राम्स मतलब होता है 1000 ग्राम्स एक्सप्रेस इन ग्राम्स और किलो ग्राम्स और किलो ग्राम्स मतलब कितने ग्राम्स मतलब कितने ग्राम होता है मैं ने आपको बता चुका है 1 kg is equal to 1000 g इसमें हमें क्या करना है सबसे पहले आपको 5 kg नमारा question है और यह से हमें ग्रांस में बदना है तो हाम यह आपट इस इकोल स्टू का साइन लगाएंगे बहुत इंपोर्टेंट है हमारे एक्दान में लिखने के लिए हमें इस इकोल स्टू का साइन लगा गया है दैन हम लिखेंगे 5 x 1000 ग्रांस ओके अब आज होचेंगे हमें 5 को 1000 से ही क्यों मुल्टिप्लाइब करा क्योंकि एक्स्प्रेस इन ग्रांस मलब समझ भी चैज़े से वह पूछ रहे है कि 5 kg मलब कितने ग्रांस होता है तो उसके लिए एक तो हम फिलिंदा बॉक्स बे भी आता है लेकिन वह यह नहीं है यह क्वेश्चन है इसे हमें फुन मैफट में करना है 5 x 1000 तो मेनी में मुझे ऐसा सिखा रहा है 5 बंजा कितना होता है 5 को 1 से मल्टिप्लाइब करेंगे पहले तो 5 बंजा 5 एंड यह तीनो जीरो हमें इसके आगे पुट कर देने हैं तो हमारा आंसर आज़रा 5000 ग्रांस तो यह हमारा आंसर तो आपको इसी मैफट में अपने एक्जाम में करके आना है सिदा सिदा अगर आप 5000 ग्रांस ही देंगे तो अगर तुम मार्स का कुश्यन होगा तो आपको सिर्फ एक ही मार्स मिलेंगे इसलिए पूरी मैफट आपको करनी है ऐसे यह इजी वाली मैफटी अभी आपको तफ वाली मैफटी यह है फोर किलोग्राम एड 716 ग्रांस सो अब हम क्या करेंगे अब हम इस इकोल स्टू को साइन लगाया है तो अब हम इस इकोल स्टू को साइन लगाया है आपको इस इकोल स्टू का साइन लगाया है चाहे आगे पित्ली भी स्टू हो लेकिन दूसरी इकोशन आपको नीचे वाली मैफटी नहीं करनी है यहां पर आपको नहीं करनी है ग्रांस प्लस 716 ग्रांस आपको आपको अपने मन में दुंड़खर सकते हैं अगर आपको अपने मन में आम यह कर अनक mortar यहथ तो आप यहां पर यहां पर एसर पर कर सके यहां पर RW लिख वतला जहां पर कोई नमबर नहीं हम आपँ 0 लगाते हैं और हÎं आपको एसले करना कि 7 याँ पर 2 यह आपँ आपँ और 6 यह आपँ पर 0 हम पर लगाते हैं फिर तोव भी हो जाएगा 7600 यहाँ आपको नहीं करना है आपको 1s, 10s, 100s, 1000s करना है 1 से आपको शुरू करना है चाहिए कुछ भी हो जाए 2 digit का नंबर हो चाहिए 1 digit का नंबर हो आपको 1 से ही उसे लिखना शुरू करना है तो यहाँ पर 0 plus 6 is equal to 6 0 plus 1 is equal to 1 0 plus 7 is equal to 7 and 4 plus 0 is equal to 4 तो आपका आंसर है 4716 grams तो आपका आंसर है 4716 grams आंसर 4716 grams यह है आपका आंसर तो express in grams आपको बहुत अच्छे समझ आ चुका होगा अशर वर्ट्यूब और नहीं आये तो कमेंट में बोलिए अब मैं और सारे एक्जाम्मल लिगे आपको जल्दी से पठाऊँगी और आपको आजाते हैं express in kg and grams अब आपको लग रहा होगा यह तो बहुत तफ है क्योंकि इसमें 1500, 5000, 4000 बहुत बड़े बड़े नमबर है ना सो अब यही इजी बनाएंगे हम 4000 ब्राप्स इसमें क्या कर रहा था multiply कर रहा था लेकिन इसमें हम दूसरी चीज करेंगे इसमें हम divide करेंगे और मैंने divide का वीडियो भी बिनाया है अगर आपको division नहीं आता है तो उसमें जाके आप देख सकते हैं आपको लिए मिल जाएगी तो अब इसमें फोकस करते हैं और चलिए 4000 ग्राप्स अब हमें इसे kg and g में बदरना है जह इसमें kg किलो ग्राम्स में रहता था इसमें ग्राम्स में है ठीक है अब आपको इसमें क्या करना है मुल्टिप्लाइन है आपको इसमें division करना है इसको divide करना है तो सबसे पहले हम इस इक सान का सान लगाएंगे फिर 4000 डिवाइटेड बाई वन थाउजन ग्राम्स अब यादा आपको ऐसा करके ऐसी एक equation बना लेने है जहां पर जिस से हमें divide करना रहता है उसे हम यहां पर लिखते हैं और जिस नमबर को हमें इससे divide करना रहता है वह हम यहां पर लिखते हैं वहां परहता है कि सब का सब अधर हमें'll कि 4000 ग्राम्स अबगल में कित्न हाल के थाउजन तूजन ग्राम्स और कॽिंटन के यह नंग रहता है 1000 ग्राम्स 6 ia ह chlorल सबखे ट्रे ट्रेता क्या मग्ला बलैद 10けて हैं Okay, so zero minus zero is zero, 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 zero. So, हमारा answer है, हमारा answer क्या है? So, हमारा answer है, four kilogram. Okay, this is our answer. Then, second, जैसे इसमें पहले easy था और फिर तफ, इसमें भी easy और फिर तफ. अब यह है, one thousand fifty grams. So, सबसे पहले easy equals two का sign लगाना है. And then, one thousand fifty grams divided by one thousand grams. Okay, then हम यह आपे वापस एक्वेशन लिख लिएंगे. और किस से हमें डिवाइट करना है? One thousand चे तो one thousand इधार आएगा. और किस से हमार को हमें one thousand चे डिवाइट करना है? इसको तो हमें यहाँ, यह अब आप सुच रहो हमें कि one thousand के डिवाइबल में one thousand fifty तो आता ही नहीं है. लेकि one thousand के डिवाइबल में one thousand तो आता है ना? आप one thousand आता है. One thousand, one सा one thousand तो question होगा है. One तो यहाँ पर one thousand, one सा कितना होगा है? One thousand. So minus one thousand. So zero minus zero, five minus zero is equal to five. Zero minus zero is zero and minus one is zero. So our answer is one kilogram and fifty grams. यह बात आपको जान में रखने हैं कि जो question होता है वो kilogram होता है और जो remainder होता है वो fifty grams, grams होता है. इसमें पहले हैं किलो ग्राम्स and grams. So जो remainder होता है वो grams होता है और जो question होता है किलो क्राम्स होता है. So यह था हमाला आज का वीडियो कैसा लगा शगर भी हम आपको बहुत अच्छा लगा होगा. मैं को तो पता है कि आपको समझ आया होगा. पर अगर आपको समझ नहीं आया है तो वीडियो को एक दो बार और repeated देखिये. आपको मैं पका 100% guarantee से बोल सकती हूँ कि आपको जल्दी से समझ आ जाएगा. So अगर आपने इस वीडियो को बहुत सारे लाइस दिये तो मैं जल्दी से measurement की और series आगे लाऊंगी. तो अगर आपको यह समझ आ गया हूँ तो लाइक की और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो और share करने का तो मने बोली दिया है आपने तो अभी दख करी दिया होगा ने कर रहा है तो जल्दी से कर दिजे. So meet you in my next video and till then take care and bye-bye.